हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? देखिए, मैं अपनी वीडियोस बना रही थी, अपना काम कर रही थी, बट कुछ आ, कुछ क्या एक ही को बोलूँगी, एक इंसान को रास नहीं आ रहा था, ठीक है। एक महीने से मुझे पोक करे जा रही थी, वीडियोस पे वीडियोस, मेरे ऊपर गंदी गंदी वीडियोस लाई गई, मतलब हर तरीके से मुझे प्रोवोक किया गया इस हद तक कि मैं कुछ बोलूँ बोलूँ बोलूँ, मैं चुप थी फिर भी, ठीक है, मैं कुछ नहीं कह रही थी। अति हो गई ना जब लगा कि यार ये लड़की तो जवाब ही नहीं दे रही है। उसके बाद तो भैया मेरे मेरा नाम अपने ही हस्बैंड के साथ जोड़ना शुरू, ठीक है, ड्रामे कर करके वीडियोस बनाना शुरू, हाय रे मेरा घर इसने तोड़ा, मैंने तोड़ा घर, ठीक है। पहली चीज मैं बात करती हूँ इसके पति से, ठीक है, इसके पति को मैं अपने घर में रखती हूँ, इतनी बकवास यार, कोई लिमिट नहीं किसी की, ठीक है। फिर किसी और के साथ भी मेरा नाम जोड़ा जिनको मैं अपना भैया मानती हूँ, ठीक है, उनके साथ नाम जोड़ जोड़ के मेरी वीडियोस बनाई गई। मैंने तब भी उस पॉइंट पे आने के बाद भी मैंने कहा कि खत्म कर दे, छोड़ दे, मैं उसके ऊपर कभी ना तो वीडियो, मैं उस और उससे दूर रह के खुश हूँ। मैं हमेशा, मैं जितना हो सके मैं सोचती हूँ दूर रहूँ, क्योंकि मुझे पसंद नहीं है वो औरत, मुझे सच में दूर रह के ही खुश हूँ मैं उस औरत से, क्योंकि वो औरत जिसके साथ भी जुड़ती है, मैंने एक साल पहले भी बोला था, वो हर एक इंसान को बदनाम करती है। वो जिसके साथ जुड़ेगी वो इंसान सिर्फ और सिर्फ बदनामी के सिवा उसको कुछ नहीं मिलेगा। ये चीज मुझे बहुत पहले समझ आ गई थी, मैं बहुत पहले दूर हो गई थी, मैंने समझ देख लिया था, मैं दूर रह रही थी। लेकिन एक होता है ना इंसान के अंदर जेलसी की भावना होती है, जलन भावना, कि हाँ ये बंदा क्यों दूसरा आगे बढ़ रहा है। तो मैं, मेरे अच्छा चल रहा था काम, ठीक है, मैं अपनी जिंदगी में सच में इतनी मस्त थी ना पिछले डेढ़ महीने से, एक डेढ़ महीने से मैं अपनी लाइफ में बहुत खुश थी, ठीक है, अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय कर रही थी, ठीक है, मैं अपने लाइफ में सब कुछ सही चल रहा था मेरी जिंदगी में। बट ये आटप की क्यों, क्योंकि देखो इसकी जिंदगी शायद इतनी अच्छी नहीं चल रही होगी उस टाइम, ठीक है, शायद इसके व्यूज अच्छे नहीं आ रहे थे। इसको चाहिए क्या है, इसको, इस औरत को ना मानसिक शांति नहीं चाहिए, मेंटल पीस इस औरत को नहीं चाहिए, इस औरत को चाहिए सिर्फ और सिर्फ व्यूज, चैनल चलाना है उसके लिए चाहे गालियां दे, चाहे किस हद तक भी जाए, इसका कोई सीमा नहीं है। एक होता है ना, एक औरत होती है ना, उस औरत के अंदर एक शर्म, हया, लज्जा, कुछ क्वालिटीज होती है जिसके वजह से कहते हैं कि वो एक औरत होती है। एक संयम होता है, बोलने की एक भाषा होती है कि ये बात नहीं बोलनी चाहिए, ठीक है। हाँ, मैं, मैं कितना भी, मेरे ऊपर कितनी बातें, लोग कितना कुछ बोलते हैं, लेकिन फिर भी मैं एक होता इंसान के कंट्रोल में रह के बात करता है कि नहीं ठीक है, जाने दो जाने दो। कितना कुछ इंसान को बोला जाता है सामने से कि हाँ तेरा ये चल रहा है, मेरे कैरेक्टर के ऊपर इतनी गंदी गंदी बातें बोली इस औरत ने, इतनी गंदी बातें। मैंने अपनी वीडियोस, मेरा कंटेंट चल रहा था, मेरी वीडियोस थी, मैं इस औरत के साथ सच बता रही हूँ, मैं इस औरत से कभी जिंदगी में बात तक करना नहीं चाहती हूँ, मुझे ये औरत इतनी भी पसंद नहीं है।
इतनी सी भी। और मैं अपना काम कर रही थी, लेकिन धक्के से ही होता नहीं है कि आपके पास कंटेंट ना हो, खुद का कंटेंट हो ना, खुद का पास कोई मतलब वो ना हो कि क्या बनाए हम। तो सोचते हैं कि ना मेरे को पकड़ लो भाई, निधि को पकड़ लो, बहुत आसान है, निधि को बोलोगे, चार पाँच वीडियोस बनाओगे निधि के ऊपर, उसमें निधि को उल्टा सीधा बोलोगे तो निधि परेशान होके कुछ तो बोलेगी, ठीक है, परेशान होके जवाब देगी तो ठीक है भैया हमारा चैनल चल जाएगा। तो सब चैनल चलाने के तरीके हैं, टोटके हैं, ठीक है। लेकिन ये लोग इस हद तक गिर चुके हैं, देखो चैनल चलाने के लिए भी तुम लोगों के पास इतनी लिमिट नहीं है, तुम लोग मेरे कैरेक्टर के ऊपर तुम लोगों ने इतना आसान सोच लिया कि यार कमेंट में दस लोग बोलते तो है ही इसको गलत गंदा बोलते ही कमेंट में, तो हम भी बनाते रहे वीडियो बना बना के इसको उल्टा सीधा बोलते रहे। जो दस लोग कमेंट करके गंदा बोल रहे हैं उनको तो दो मिनट लगाऊं मैं हटा दूं कमेंट सेक्शन, बट मेरा क्या नुकसान कर रहे हैं कमेंट में अगर बोल भी रहे हैं तो बोलने दो भैया। जितना यूट्यूब कहता है जितने कमेंट्स ज्यादा आते हैं उतनी वीडियो वायरल होती है, कहते हैं ना, तो पड़े रहने दो, मेरा क्या नुकसान है, करते रहो भाई कमेंट, तुम लोग गाली दो कुछ भी तो मैं तो नहीं कर रही डिलीट, कोई बात नहीं। लगता है लाइट चली गई है, पीछे जाके बात करती हूँ मैं। उसके बाद भाई एक बात आज मैं मैं बात बताती हूँ, ठीक है, तेरे को लेने हैं ना व्यूज तू ले ले, अब ले ले, ठीक है। मैं ना अभी भी मैं बहुत प्यार से बोल रही हूँ, मैं गाली गुली किसी को देती नहीं, ठीक है। मेरे सिर में दर्द हो रहा है इस टाइम मेरे, क्योंकि मेरे मेरे में वो लहजा नहीं है यार, मैं अपना गाली गुली देना या उल्टा सीधा बोलना वो अपने बस की बात नहीं है, हम प्यार से ही बात करते हैं। तो जब अगली को मैं अपना काम कर रही थी, ठीक है, अगली अगली ने क्या बोला कि मेरी मैंने एक प्ले किया, ठीक है, अपना प्ले था, मेरी ज़िंदगी का था, ठीक है, मैं कर दिखा रही थी कि मेरा हस्बैंड आया था बियर पी के और मैंने उसे भगा दिया। मेरी वीडियो थी, मेरा कंटेंट था, मेरा चैनल पे था, उसका ना कोई लेना ना देना, बट अगली है व्यूज़ की भूखी, उसको चाहिए थी अटेंशन, व्यूज़ चाहिए थे कि किसी तरीके से मिले, तो ये सबसे आसान तरीका मिला कि अरे भाई मेरा पति तो नशेड़ी था, मेरे प, मेरे, मेरे को बदनाम किया, ठीक है, मेरे को क्यों बदनाम किया ये बातें बोल के, क्यों बोली ये बातें वीडियो में, जबकि मेरा तेरे से कोई लेना देना नहीं था, सिर्फ व्यूज़ के लिए सोचा कि देखो पति तो है नहीं, वो तो चला गया, ठीक है, अब वो तो चला गया, बहुत अच्छे से यूज़ किया उसको एक डेढ़ साल व्यूज़ के लिए, ठीक है। आप ही ने बोली थी, किसी ने बोली थी ना मुझे बात की, चलो जाने दो जाने दो, मैं वो बात छोड़ रही हूँ, मैं नहीं बोल रही, ठीक है। आ रही थी जुबान पे बात, रोक लिया खुद को, क्योंकि मैं सिर्फ वही बातें बोलूंगी जो यूट्यूब पे है। आपने फ़ोन पे बोला वो बातें मैं कभी नहीं बोलूंगी यहाँ, ठीक है। मैं उसे वो बात बोल रही हूँ जो यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे, जग में, पूरी दुनिया में आपने खुद बोली है। मैं उन बातों का क्वेश्चन पूछ रही हूँ, मैं बड़े प्यार से पूछ रही हूँ कि जब आप ही ने ये बातें बोली थी, ठीक है, ठीक है तो उसके बाद आपने ये बात बोला वीडियो बना के कि हाँ भैया मेरे पति, मेरा घर इसने तुड़वाया, मैंने तुड़वाया। चलो अच्छा जी है, मैंने तुड़वाया तेरा घर, ठीक है। तो फिर मुझे ये बता दो, फिर तेरी माँ वीडियो क्यों बनाती रहती थी पूरा टाइम पूरा टाइम छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, इसको छोड़ दे छोड़ दे, नशेड़ी है नशेड़ी है, छोड़ दे, मैं तो बोलती हूँ अपनी बेटी को छोड़ दे छोड़ दे, ये मानती नहीं मेरी बात, मानती नहीं मेरी बात। तो किसकी बात किसकी बात? बताओ जी। जो पूरी दुनिया में सोशल मीडिया पे मज़ाक बनाया है भैया, दुनिया में मैं सच बता रही हूँ, <laughs> उस इंसान का जो चला गया है ना, चला गया, इस दुनिया से नहीं गया, ठीक है, तुम्हारे चैनल से चला गया है जो, ठीक है, उस चैनल, उस इंसान का पूरी दुनिया में जितना मज़ाक तूने बनाया है ना, तूने कोई दुनिया की ऐसी औरत और लुगाई मैंने नहीं देखी जिसने अपने पति का इस तरह मज़ाक बनाया हो, कोई नहीं देखी मैंने। कोई पूरे भारत में कोई दूसरी औरत नहीं दिखने वाली मुझे, <laughs> सच में नहीं दिखेगी जिसने इस तरीके से अपनी ही पति को इस हद तक मजाक बनाया हो। भैया जिगर चाहिए इतना मजाक बनवाने के लिए भी पूरी दुनिया के सामने। भाई वो किसी के सामने अपनी शक्ल नहीं दिखा सकता आज के टाइम में, उसे मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा तूने, सही में नहीं छोड़ा। किसी और ने नहीं कुछ भी गलत बोला भाई, किसी ने वो तेरे पति को कभी गलत कुछ नहीं बोला, तूने ही बोला है, तूने ही बोला है, तू समझ। तेरे को, तू इतनी ऑफेंडेड क्यों हो रही थी भाई? मैंने तो एक प्ले किया था जिसमें तेरे तेरे हस्बैंड का कोई लेना देना भी नहीं था। ये जितनी भी बातें मैं आज बोल रही हूँ वो तूने बोली है, तेरे मुंह की बातें हैं ये, ठीक है, मेरी कुछ भी नहीं है। इसके अलावा भी बहुत सी बातें अब मैं बोलने आऊँ तो अपनी माँ के लिए भी बोला, ठीक है, चल जाने दे, मैं को ना तो उससे मतलब ना से मैटर जो था मैं उस मैटर से इधर उधर नहीं भटकूंगी, ठीक है। मैटर ये था ना तूने, क्योंकि अब मैं इस बारे में इसलिए बात बोल रही हूँ क्योंकि तूने मेरे ऊपर इल्जाम लगाया और ये एलिगेशन देख तूने अपनी वीडियो चलाने के लिए लगा दिया, बट एक औरत के लिए छोटा इल्जाम नहीं होता जो तूने लगा दिया मेरे ऊपर। क्योंकि देखो मेरे को भी कल को अपनी शादी करनी है, कल को करनी हो ना करनी हो, मेरी जिंदगी में मेरे को कोई पसंद होगा मैं उसको अपनी जिंदगी में लेके आऊंगी, ठीक है। तूने मेरा एक दूसरे आदमी के साथ जो कि तेरा जिसके साथ तलाक हो चुका, जो तू कहती है, ठीक है, कागजों में कहती है, तेरा पति भी कहता है कि तलाक हो चुका, तो जिसके साथ तेरा तलाक हो चुका उसके साथ तूने मेरा नाम जोड़ दिया सिर्फ अपनी दो चार पांच वीडियो चलाने के लिए, ठीक है। तो भाई मैं मैं अपना नाम जोड़ती हूँ तो कुछ हो ना कोई बात हो, अगर मैं आप मेरे को मेरा चैनल है, चलो मैं उसमें फिक्शनल प्ले भी करती हूँ, तो मैं देखो अपना नाम किसके साथ जोड़ती हूँ, सिंगर के साथ, ठीक है, या डॉक्टरों के साथ, मतलब किसी बड़े बड़े प्रोफेशंस जो बहुत ही बढ़िया है, अच्छे अव्वल दर्जे के, मैं उनके साथ अपना नाम जोड़ती हूँ, ठीक है, चाहे असली हो नकली हो कुछ भी हो, नाम देखो किसके साथ जोड़ती हूँ भाई, मेरी भी कुछ वो होगी ना। आप किसके साथ मेरा नाम जोड़ रहे हो, किसके साथ जोड़ रहे हो? नशेड़ी, नशेड़ी के साथ। ये शब्द मैंने नहीं दिया, ये आपने दिया है, ठीक है। हमने तो जब पहली वीडियो देखा था हमें थोड़ी पता था कोई कौन कैसा है कौन नहीं।
सच्चाई बोल रही हूँ, ठीक है? बदनाम, ये सब हमने किसी ने नहीं किया पूरे सोशल मीडिया पे, पूरी दुनिया में यूट्यूब पे वीडियोस बना बना के जितना बदनाम तुमने अपने जो ये एक्स को किया, ठीक है? तलाकशुदा जो आज के टाइम में यू आर, ठीक है? उतना दुनिया में किसी ने नहीं किया होगा, इतना जलील कोई इंसान नहीं हुआ होगा जितना तूने किया, ठीक है? तूने उसके परिवार वालों को कितना जलील किया है ना, वो लोग मुँह दिखाने के लायक नहीं रहे इस हद तक। जलील कर दिया सिर्फ़ अपना चैनल चलाने के लिए कि भैया वीडियो चलेंगी, भैया वीडियो तो पति की बुराइयाँ करने से चल रही हैं यहाँ, है ना? भर भर के बुराइयाँ करो। भाई इतना बुरा है, इतना खराब है तो अब जब तलाक हो गया तब भी बातें करते हो, तब भी बातें करते हो, मैं तो कमाल ही है, ठीक है? भैया तुम्हें करना है करो, जो करना करो, लेकिन मैं यहाँ पे इसलिए आई बोलने के लिए, तूने मेरा नाम कैसे जोड़ दिया? मेरे मे, मेरे को भाई मेरी इज़्ज़त वापस चाहिए भाई, इज़्ज़त वापस चाहिए। मैंने क्यों किया था भैया के पास फ़ोन? मैंने भैया शब्द यूज़ पता है क्यों किया था? क्योंकि मैं जानती हूँ, तुझे भी जानती हूँ, तेरे उस खसम को भी जानती हूँ, ठीक है, जो अब कहती हूँ कि वो पहला, वो तेरा दूसरा है, तीसरा जो भी है, ठीक है, उसको भी जानती हूँ बहुत अच्छे से। मुझे पता था कि मैं मैसेज करूँगी, वो मैसेज यूट्यूब पे जाएँगे, मुझे पहले से पता था, इसलिए भैया शब्द लिख के यूज़ किया था। मुझे पता था कि तू उन, वो उन मैसेजेस को भी उल्टे सीधे लिख के यूज़ करेगी, क्योंकि तुझे अपनी दो तीन वीडियो और चलानी है। क्योंकि तू वीडियो चलाने के लिए इतनी अंधी हो चुकी है, इतनी अंधी हो चुकी है कि तुझे दूसरे बंदे की इज़्ज़त नहीं दिखती, दूसरा बंदा नहीं दिखता, सिर्फ़ और सिर्फ़ तुझे पैसा दिखता है कि बस तेरे को अपना पैसा कमाना है यहाँ से, ठीक है। मेरा जो कंटेंट होता है, मेरी जो वीडियोस होती है, मेरी खुद की होती है, मैं किसी के ऊपर वीडियोस नहीं बनाती हूँ, ठीक है। मेरा चैनल है, चाहे अच्छा लगे बुरा लगे, जिसको नहीं पसंद वो नहीं देखता, ठीक है, पर वो मेरा खुद का होता है, ठीक है। मैं किसी के ऊपर जा जा के गंदी गंदी ये वीडियो बनाऊं, मैं भी बना दूं, ठीक है, मैं भी बोल दूं भाई कि ऐसा है वैसा है, चार बातें बिना सर पाँव की बोल दूं, किसी के बारे में भी कुछ भी एलिगेशन लगा दूं इतने बड़े बड़े, ठीक है। तो इतना बड़ा एलिगेशन लगा दिया। मैंने अपनी घर में आलू शिमला मिर्च की सब्जी बनाई, भैया मेरे पति को आलू शिमला मिर्च की सब्जी पसंद थी, हद हो गई। मतलब कंटेंट अपने लेने के तरीके देखो भाई। दूसरी चीज, मे, मेरा पति इसी के घर में बैठा है, इस मेरा पति तो इसके घर में रह रहा है। तू तू कितनी गई गुजरी है, कितनी गई गुजरी इंसान है तू। मतलब जब तेरे साथ था तो तू उसी को यूज कर करके अपना वीडियो चलाती थी, अब वो चला गया है, अभी भी तू उसी को यूज कर करके अपना वीडियो चलाना है तुझे, ठीक है, उसी का उसी को बदनाम करना है। तू मुझे क्या बदनाम कर रही है? मैं तो तेरे लिए हुई क्या? तू तो अपने उस पति को अभी तक बदनाम करने में तुली हुई है, अब तलाक हो गया, अब तो छोड़ दे उसको, क्यों उसका नाम किसी किसी के साथ जोड़ रही है?
उसकी कुछ तो इज़्ज़त छोड़ दे। अभी अभी भी उसकी हर दूसरी वीडियो में वो या तो मुझे लगता है वो आदमी थोड़ा सा दिमाग से कम ही है। मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि इतना इतना पूरी दुनिया में ना मैंने आज आज तक ऐसा इंसान ही नहीं देखा भैया, ऐसा कुछ तो भैया सच बोल रही हूँ, अगर वो बंदा भगवान से ना ये कह, सोच कि वो, ये तेरे लिए नेगेटिव पॉइंट नहीं है कि वो नशेड़ी है, ठीक है, ये तो तेरे लिए प्लस पॉइंट है कि वो नशेड़ी है, क्योंकि कोई और अगर वो बिना, कोई ऐसा इंसान होता ना जो नशा ना करता, वो बंदा तो भैया एक इतनी सी ना सुने किसी की, इतनी सी नहीं सुन सकता। इतनी सी बदनामी नहीं ले सकता भैया कि किसी के सामने तू किसी का नाम जोड़ रही है, किसी के साथ जोड़ रही है। इसमें मैं, इसमें तूने मेरे को तो चलो क्या, मैं तो तेरी क्या लगती हूँ, मैं तो क्या लगती हूँ तेरी, ठीक है? तू अपने ही खसम को बदनाम करे जा रही है। अपनी खसम को, तुझे तो पता है ना कि मेरा कुछ नहीं चल रहा, कुछ नहीं है। क्यों बेचारे का नाम खराब कर रही है यूट्यूब पे? कल को उसकी भी बेटी है, उसकी भी शादी होनी है, उसका भी घर बसना है, कम से कम उसकी खातिर ही बैठ, उसको छोड़ देना। अब तो छोड़ दे, जब तलाक हो गया, अब तो बेचारे को जी लेने देना। क्यों बेचारी को अभी तक लगी हुई है, उसके पीछे पड़ी है? थोड़े तो शर्म कर लेना, थोड़ा शर्म कर लेना। क्यों उसका नाम यूज़ कर करके कि भाई उस, भाई जब लेना ना देना ना कोई मैटर था, क्यों बेचारे को उसको बीच में लेकर आई? और मैंने अच्छा कर, बात आई उस दिन की लाइव की तो वो वो क्यों नहीं कुछ वो कुछ भी नहीं बोल रहा वो कुछ भी नहीं बोल रहा क्या बोलेगा? बोलने लायक तूने छोड़ा नहीं उस बंदे को। वो सोशल मीडिया पे आके अब सोचती है कि मेरी साइड लेगा मतलब अगर जब तेरे ऊपर पड़े तूने पूरी दुनिया में उसको मुँह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा उसके बाद अब तू ये सोचती है कि भैया जब तेरे ऊपर कोई प्रॉब्लम आए कोई बात आए चार लोग तुझे कुछ बोले तो वो आके खड़ा होएगा तेरे लिए। भाई इस लायक छोड़े, छोड़ तो दे सामने वाले बंदे को, उसकी थोड़ी सी तो इज़्ज़त बना के रख ले, इज़्ज़त छोड़ दे थोड़ी सी। उसको तो पूरा का पूरा दुनिया के सामने कर रखा है तूने, ठीक है, पूरा का पूरा। बेचारा कहीं रोड से भी जाता होगा ना तो चार बंदे इशारा कर करके नशेड़ी नशेड़ी बोलते होंगे, इस हद तक तूने उसको गिरा रखा है पूरी दुनिया के सामने। और तू सोचती है कि अब वो तेरी साइड लेगा। चलो अच्छी बात है, देख अभी भी साइड लेगा तो बहुत अच्छी बात है, लो भाई। लो, मैं तो वही बोल रही हूँ जो सोशल मीडिया पे है, ठीक है? मैं बोलना कुछ नहीं चाहती थी, अपना काम कर रही थी, शांति से अपना बैठी थी, बट इस औरत ने ना मेरा जीना बहुत परेशान कर दिया मुझे बहुत। और इसकी माँ ने भी, सच बता रही हूँ, कमी इस, इसमें तो छोड़ो, मुझे तो इसकी माँ अच्छी नहीं लगती अब। क्यों? क्योंकि इसकी माँ इसकी हर एक गलत चीज़ में इसको सपोर्ट करती है, हर चीज़ में। और तेरे घर तोड़वाने वाली सच बता रही तेरी माँ है, मैं नहीं हूँ, तेरी माँ है। असल बात बोल रही हूँ, ठीक है? मैंने तो मेरा, मैंने तेरा क्या घर तोड़वाया? वीडियो बना बना के, सिर्फ़ ये तो वीडियो बनाने के तरीके। मैंने तो कभी हमेशा तेरे को ये बोला था, अपना घर बसा ले, ठीक है? अपना घर बसा ले, यूट्यूब चैनल के चक्कर में अपना घर मत खराब कर। तेरी माँ है पीछे से जो लगी हुई है, ठीक है? हमारे हरियाणा में ना जमाई को इतनी इज़्ज़त दी जाती है ना, इतनी इज़्ज़त, एक भगवान का रूप समझा जाता है।
ठीक है, अगर आते हैं ना जमाई, उसके पाँव धोए जाते हैं पानी से, घर में आए, उसकी पूरी इज़्ज़त होती है, मान सम्मान होता है जमाई का। ये होती है इज़्ज़त जो जमाई को मिलती है लड़की के फैमिली से। यहाँ तो जूते चप्पल भैया ऐसी ऐसी वीडियो मैं तो हैरान रह गई मतलब मैंने कभी ऐसी वर्डिंग नहीं सुनी किसी लड़की की माँ अपने जमाई के लिए इतना गंद बोले, इतना गंद बोले, इतनी बेइज्जती करे। मैं कहा हैरान रह गई, मेरे को हाथ हो गई भैया, हिम्मत है भैया, हिम्मत पूरी दुनिया के सामने इतनी सुनने की भी। पर चलो अच्छी बात है वेरी गुड थिंग की चलो अच्छा है, कोई बोल रहा, भाई उनका पर्सनल है, मैं तो वही बोल रही हूँ, देख मैंने कहीं गलत नहीं बोला ऊपर से यूट्यूब पे जो दिख रहा था उसके ऊपर बोला है, ठीक है। मैं मैं, मेरे को, मैं मतलब एक बात बताओ, मैटर खत्म होता है किसी के कैरेक्टर के ऊपर तुम कितना गंदा बोल दो, ठीक है, उसके कैरेक्टर के ऊपर तुम अपने पति का, मैं, मैं, मैंने मैसेज करके ये बोला भैया एक वीडियो बना के बोल दो कि मेरा आपसे कोई बात नहीं होती, ठीक है, मेरी कोई बात हुई नहीं, ठीक है। तो भैया ने क्या बोला कि भाई कि आ, आ, मैं अब सोशल मीडिया से दूर हूँ बस, ठीक है, अब मैं इस मतलब इस इस चक्रों में हुई नहीं मतलब वीडियो बनाना, मैं समझ गई, मैंने कहा चलो ठीक है। तो मैंने अब डेढ़ दो साल से मेरा ना कोई मैटर, कोई ना लेना कोई देना, हज ये देखो जी हम प्रूफ दिखाएँगे, इसकी माँ भी चढ़ चढ़ के, भाई तू क्यों बात कर रही है उसके पति से, भाई तेरा अब, अब पति रह गया, अब पति रह गया, मतलब कैसे इंसान है यार, मुझे तो दोनों ही नहीं समझ में आते, दोनों ही बहुत अजीब है, दोनों के दोनों ही। अरे देख तो ले, तू किसी दूसरे की बेटी को बदनाम करने से पहले वीडियो बना बना के बोलने लग रही, मैं तब भी चुप रह गई, मैं अब भी चुप बैठी, मैं कहा नहीं जाने दे जाने दे, ठीक है ठीक है। मैं बोल रही जा रही कि हाँ भाई कि ना कि इसके ऊपर उस उससे बात ना करो तो तेरा क्या मतलब बनता है बात। अरे जब तो तेरा एक फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं बात करती नहीं, मेरा कोई लेना देना नहीं, मेरा कोई मैटर नहीं, ठीक है, सिर्फ मैसेज किया था सिर्फ एक कि भाई उसको कह उस, उसको वो मेरे ऊपर गंदे इल्जाम लगा रही है, तुम्हारा नाम लेके मेरे कैरेक्टर पे बात आ रही है, भाई मैं अपने कैरेक्टर भी इतना गंदा क्यों सुनूं। तो इतना कह रही हूँ कि एक या तो खुद बोल दो सामने से आके कि मेरी आपसे बात नहीं होती, क्योंकि कल को मेरी भी जिंदगी है, ये औरत तो भैया आप चंद पैसों के लिए किसी की जिंदगी भी बर्बाद कर सकती है। आज से कुछ दिन पहले तक तो हाथ में हाथ लगा के घूम रही थी जिसके साथ, जिसको उसने तीसरा पति, तीसरा हाँ तीसरा पति बनाया था, चूड़े भी पहने थे जिसके नाम के, ठीक है, उस आज उसको भी बदनाम कर चुकी है वीडियोस में। तो लोग बेवकूफ नहीं है, लोगों को सब समझ में आता है, ठीक है भैया कि चैनल के लिए जुड़ा था, चैनल के लिए जुड़ा था, चैनल के लिए तू जुड़ी थी मैडम, ठीक है, तू तू जुड़ी थी चैनल के लिए, तू तू ठीक है, और जुड़े ना जुड़े देखो मैं तो, मेरे को क्या लेना देना, लेकिन मेरा लेना देना ये है कि तुम लोगों ने मेरा नाम क्यों यूज किया अपनी वीडियोस में, क्यों मेरे मेरा कंटेंट क्यों लेके आए मेरे ऊपर, क्यों मेरे बात रोस्टिंग तक बात होती कोई बात नहीं, चल ठीक है यार, रोस्टिंग अलग चीज होती है, किसी के ऊपर आप रोस्ट कर रहे हो वीडियोस के थ्रू, वीडियो में जो बना रहा है बंदा बोल दो कोई बात नहीं। मैं तब तक शांति चुप बैठी थी, मैंने कोई जवाब नहीं दिया। मैं ने तब जवाब दिया जब ये मेरे कैरेक्टर के ऊपर गंदा गंदा बोलने लग गई, मेरे ऊपर उल्टे सीधे एलिगेशन लगाने लग गई अपनी वीडियो चलाने के लिए। और इसका तो देख ही रखा है आपने क्या, क्या किस तरीके इसकी लैंग्वेज, किस तरीके का बात करने का जरिया तरीका।
इसने किसकी इज़्ज़त छोड़ी है भाई? किसकी इज़्ज़त छोड़ी है? किसी एक सिंगल पर्सन तो बता दे यार जिसको तूने छोड़ा हो। किसी को तो छोड़ा हो। किसी को भी नहीं छोड़ा है इसने, किसी को भी नहीं। और सच बता रही हूँ, मैं बोलती हूँ कि बस ऐसे लोग ना पता कैसे होते हैं, लोग ऐसे लोगों से ना दूर रह के खुश होते हैं। मैं खुद मैं ही सोचती हूँ कि चल यार ऐसे लोग ना मतलब मुझे पता भी है किस तरीके की है इंसान है, किस टाइप की, मैं सोचती हूँ कि बस यार शांति से बस ये दूर हो जाए, बस किसी तरीके से मेरे गले ना पड़े बस। और मैं तो भैया प्रार्थना प्रार्थना कह रही हूँ, रिक्वेस्ट करती हूँ जीजा जी से, जी के हमारे उन जीजा जी से जिनके लिए ये ये बातें बोला करती थी तीन सौ तीन सौ रुपये वाली बात, इसी की कही हुई है ना जीजा जी, मैंने तो खुद से नहीं बोली ना ये बात, मेरे दिमाग में थोड़ी आएगी, ठीक है। खुद से खुद से हम थोड़ी बन, बन बोलेंगे किसी के लिए कुछ भी ऐसा, हम नहीं बोलते किसी के लिए गलत। तो मैं ये बोलना चाहूंगी जीजा जी प्लीज़ आप दोनों फिर से एक हो जाइए, ये आपसे बहुत प्यार करती है, ठीक है, आपके बिना नहीं रह सकती है, इसको आपके साथ ही की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अकेली औरत है और अकेली औरत के लिए दस बातें दस चीज़ें सुनना आसान नहीं होता, जैसे मैं सुन रही हूँ आज के टाइम में। आप इसके साथ रहिए, अपना घर बसाइए। इससे क्या होगा ना, मैं बताती हूँ, इससे होगा क्या कि फिर ये मेरे पीछे नहीं पड़ेगी, फिर ये मुझे बदनाम नहीं करेगी, क्योंकि अभी इसने मुझे पकड़ रखा है, अभी थोड़े दिन में ये मुझे पकड़ेगी, फिर अगर मैं थोड़ी सी दूर हो जाऊंगी फिर ये अपनी माँ को भी पकड़ लेती है कई बार, फिर अपनी बहन को भी पकड़ेगी, किसी किसी को पकड़ती है, ठीक है, ये पकड़ेगी, ठीक है, कभी अपने दोस्तों को किसी किसी को पकड़ पकड़ के वीडियो बनाएगी, लेकिन फिर ये सिर्फ आपको पकड़ेगी। मैं कई बार सोचा करती थी पहले कि अच्छी बात है, वैसे इसने अपने पति को ही पकड़ रखा है, कंटेंट बना रखा है, तो जब भी इसका मन करता है ना अपने पति के ऊपर ही वीडियो बना लेती है, उसी को गालियां दे देती है, उसी को सुना देती है, पूरी दुनिया में कम से कम हमारा पिंडा छूटा हुआ है। जब तक जब इसकी शादी नहीं हुई थी उससे पहले ही हम लोगों के गले पकड़ती थी, हमारे पीछे पड़ती थी। तो अच्छी बात ये होगी कि अगर आप दोनों फिर से एक हो जाओगे ना तो ये मेरे पीछे नहीं पड़ेगी। अब ये फिर देखो ना, ये मेरे को एक डेढ़ महीने से मेरे मेरे को मेंटल टॉर्चर कर रही है, मेरे पीछे पड़ी हुई है, मेरे बारे में कैरेक्टर के बारे में उल्टी सीधी बातें बना रही है। तो वही मैं, मेरे को भी देखो ना थोड़ा सा मेंटली मैं भी अपना बच्चा पाल रही हूँ, मुझे अकेले ही कर रही हूँ मैं तो मैं तो ना तो दूसरी शादी करी, ठीक है, कंटेंट चलो मेरा कुछ भी चले, लेकिन मैं कंटेंट के लिए कोई आदमी भी नहीं लेकर आई, ठीक है, मैं किसी के कंटेंट के चक्कर में मैं दस दस आदमियों के पास जा जा के पूरी पूरी रात भी नहीं रही मैं, कभी भी नहीं रही मैं, ठीक है, कि मैं ये कहूँ कि कंटेंट के चक्कर में, क्योंकि वो चीज़ मेरे को खुद नहीं समझ में आती, एक माँ अपनी बेटी को कैसे किसी चार खुद ही बोल रही है ये बात, मैं खुद से नहीं बोल रही हूँ, ठीक है, खुद जो भी बात मैं बोल रही हूँ, आज बात कर रही हूँ, वो वही है जो सोशल मीडिया पे दिखाया गया है, जो वीडियोस में बोला गया है। इसने खुद बोली थी ये बात, ठीक है, कि मुझे काम करना है और मुझे काम करना है तो चाहे आ, मतलब लड़कों के बीच में भी रात को भी अकेले मुझे रहना पड़ेगा, ये बात खुद बोली थी, खुद ही कही थी ये बातें कि हम मैं अकेले रह रही हूँ। तो वो बातें मुझे तो अजीब लगती है कि एक हस्बैंड कैसे अलाउ कर लेता है भाई, मुझे बता दीजिए, तुम हस्बैंड वाइफ हो तो मेरे को तो ये नहीं समझ में आता एक पति अपनी ही पत्नी को कैसे इतने इतने आदमियों के बीच में अकेले रात को छोड़ देता है।
ये बातें बहुत अजीब है, बहुत अजीब, समझ नहीं आती क्योंकि ऐसा तो रिश्ता मैंने पहली बार, मैंने कभी हाई सोसाइटी में होता होगा इस तरीके के रिश्ते होते होंगे। मतलब यहाँ पे तो पत्नी अलग आदमियों के साथ घूम रही है, आदमी अलग औरतों के साथ घूम रहा है। कुछ टाइम ये दोनों नाराज़ होके अलग अलग हो जाते हैं अलग अलग जब हो जाते हैं आपस में, जब इनकी बनती नहीं है तो एक दूसरे लड़के के साथ घूमने लग जाती है, दूसरा किसी और औरत के साथ घूमने लग जाता है। ये खुद बताई हुई बातें हैं जो ये वीडियोस के थ्रू दिखती हैं, बोल रही है। और उसके बाद जब इनका मन भर जाता है एक दू दूसरों के साथ तो फिर ये आ जाते हैं आपस में। मतलब कोई मतलब होता नहीं कोई मल्टीपल वाला क्या ही रिलेशन है, मुझे समझ नहीं आता, आज तक मुझे समझ नहीं आया कि इनका किस तरीके का रिश्ता है कि मतलब आ, आ, मतलब कि उसकी लाइफ में वो दखल नहीं करेगा कि चाहे कोई आए कोई ना आए, दूसरे की लाइफ में कोई भी आए कोई ना आए दखल नहीं देगा। आज से दो चार दिन पहले, छह दिन की पहले की वीडियो में भी खुद ही बोल रही थी कि मैं किसी से बात करती हूँ, कोई लड़का है बस मैं उसका नाम नहीं बता सकती, पर उससे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगता है, मेरे मन को बहुत सुकून मिलता है, मुझे बहुत खुशी मिलती है। बस उसके बारे में ज़्यादा नहीं बता सकती वीडियो में। ये बात भी इसने खुद ही अपनी वीडियो में अभी देखना, कुछ दिन पहले की वीडियो में बोल रही थी और अब कह रही है कि मेरा पति है, मेरा प्यार है भाई। भाई क्या है ये, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है? मेरा तो जो चल रहा है भैया, मेरा तो पता है जुबिन एक्टर है भैया, इतना बड़ा एक्टर है, सिंगर है, ठीक है। मेरा तो कंटेंट जो भी होता है ना, मैं उसके नीचे लिख देती हूँ this is work of fiction, fiction, मैं फिक्शन शब्द ऐड करती हूँ अपनी वीडियोस में, ठीक है। मेरे तो वीडियोस में कोई नहीं दिखा आज तक, ठीक है। तो ये बातें वो बोल रही हूँ मैं जो इसने खुद वीडियो में बोली हैं, ये बातें, ठीक, खुद से बोली हैं, ये सारी बातें खुद से दिखाई हैं, सब कुछ बोल रहा है, ठीक है। खुद से ही दिखाई थी, तीसरी शादी भी करके खुद ही दिखाई थी, बाद में जो बोल दिया कि भैया ये तो हमारा प्रैंक था, मजाक था। मतलब शादीशुदा मैंने पहली ऐसी औरत देखी है भाई जो जिसकी शादी हो रखी हो और वो शादी होने के बाद मतलब शादी का ही मतलब चलो जो भी है, समझ नहीं आता मुझे। लेकिन मेरे को, मैं देखो मैं वही बात कर रही हूँ जो सोशल मीडिया पे पड़ी थी, ठीक है, कुछ अलग नहीं करी मैंने बात कि मैं खुद से कुछ किसी की पर्सनल जाऊं, किसी के बारे में गलत बोलूं या कुछ बोलूं, यही बात है। तो मैं बस मेरा क्वेश्चन ये था कि मेरे बारे में मेरे को क्यों जोड़ा बीच में, ठीक है, मुझे क्यों जोड़ा बीच में, मेरे को क्यों अपने पति के साथ जोड़ रही थी, क्यों जोड़ रही थी, व्यूज के लिए, व्यूज के लिए जोड़ रही थी कि मेरा पति के साथ इसका चक्कर चल रहा है, वो चक्कर चल रहा है। मतलब आप करो, आप कुछ भी करते रहो, ठीक है, आपका पति कर ले तो वो गलत है, क्यों भैया? आप भी मत करो ना फिर वो सब चीजें, अगर आप नहीं चाहते। चलो इनका तो मेरे को बहुत मेंटली टॉर्चर किया है पिछले एक डेढ़ महीने से, हर रोज वीडियो पे वीडियो, वीडियो पे वीडियो, मेरे कैरेक्टर के बारे में अकेले सोच के कि हाँ भाई अकेली है तो कुछ भी बकवास कर दो अपनी वीडियो चलाने के लिए। उसके बाद भी नहीं रुके, स्क्रीनशॉट दिखा रहे कि ये लो जी प्रूफ, ये देखो निधि से बात होती थी हमारी।
ये नहीं बोला, भैया क्यों लोगों को गुमराह करते हो? मैं ये तो मैं खुद वीडियो में बोल रही हूँ कि भाई मैंने भैया को फ़ोन किया था ये कहने के लिए कि मैसेज करा था कि भैया बोल दो कि मेरी आपसे बात नहीं होती। अब ये बात करने के लिए भी भैया कि नहीं होती बात, ये बोल दो तो इस बात को भी दिखाओगे क्या? इससे पहले के मैसेज तो हम दिखाए नहीं है मेरे पति ने। अरे होंगे तब दिखाएगा ना। कितना झूठ बोलोगे, कितना उल्टा सीधा बोलोगे यार, कहीं तो कुछ तो शर्म कर लो। घर से निकलना पड़ता है ना, घर से बाहर जाना पड़ता है, लोगों को देखना पड़ता है, लोगों को फेस करना पड़ता है। सच बता रहे हैं यार, मैं ऐसे लोगों से दूर रह के खुश हूँ बहुत ज़्यादा। मैं सोचती हूँ यार ये कितने, होता नहीं, बहुत ही अजीब तरीके के लोग हैं। बहुत ही अजीब। कभी सुना है आप लोगों ने <laughs> कि किसी का तलाक हो जाए और तलाक होने के बाद भी एक दूसरे को के साथ घूमते हो, पति पत्नी बन के? <laughs> कहीं सुना है आपने? भाई, कुछ भी कुछ भी। तो मैं जहाँ तक समझ आते हैं, इनका कोई तलाक तुलुक नहीं हुआ, ड्रामे है ये व्यूज़ के लिए, नाटक है और कुछ नहीं है, ठीक है? और अगर हो गया है, उसके बाद भी साथ साथ घूम रहे हैं तो इनसे गए गुजरे लोग ही नहीं है, इनसे गए गुजरे लोग नहीं है, ठीक है? और मैं अभी ये वीडियो इसलिए डाला है मैंने क्योंकि मेरे कैरेक्टर के ऊपर बहुत गंद बोल दिया, बहुत गंद, नाम जोड़ दिया ना मेरा। बहुत बड़ी चीज़ होती है किसी लड़की के लिए, उसकी इज़्ज़त, उसका कैरेक्टर, ठीक है? इन लोगों के लिए नहीं होती होगी बड़ी बातें, ठीक है? किसी के लिए भी बोल देना, गंद बोल देना, पर मेरे लिए बहुत होती है। और मेरी तो नज़रों से इस, ये और इसकी माँ दोनों ही गिर चुकी है। सच में तारी इसकी माँ को तो मेरे को देख के ऐसे होता है कि यार कैसे एक मेरे लिए इसने जब वीडियो बनाई ना इसकी माँ ने, मुझे सच बता रही हूँ, मुझे इतनी चिढ़ मची ना कि देख भैया ये पैदाइश ही यहाँ से निकली है तो भैया ऐसी निकलेगी और क्या निकलेगी। जब माँ ही ऐसी हो, गोदाम ऐसा हो तो आगे प्रोडक्ट तो ऐसे ही निकलेंगे ना। जब उसको ही अकल नहीं है, इज़्ज़त नहीं है उसकी माँ कोई, माँ पे ही जाऊँगी भैया क्या करूँ, मेरे वो मेरे ऊपर क्यों गई? मैं जब मैं उसको कुछ बोल रही थी इसकी माँ को, ये इसकी माँ मेरे ऊपर क्यों आई? उसने वीडियो बना के भैया तू बात क्यों कर रही है हमारे इससे जमाई से, इससे, भैया क्यों झूठे आरोप लगा रही है मेरे ऊपर, तू क्यों लगा रही है? इसकी माँ से पूछ रही हूँ मैं, कहाँ कर लिए? और कर भी लिया तो तूने तो, तुम लोगों ने तो कितने छित्तर मार दिए उस आदमी पे, कितने छित्तर मार लिए। कहीं तो शर्म कर लो, इतनी बेइज्जती कर दी एक एक डेढ़ डेढ़ साल से वीडियो पे वीडियो, वीडियो पे वीडियो बना बना के, बना बना के, अब तो शर्म कर लो, कहीं तो, कहीं तो शर्म कर लो, या फिर तुम दोनों माँ बेटी को ना मुँह काला करके गधे पे बैठाएँ तब शर्म करोगे। कहीं तो रुक जाओ, क्यों दूसरे को तंग कर रहे हो, दूसरे को परेशान करने लग रहे हो? दूसरे कैरेक्टर पे बोलोगे तो चार बातें तुम भी सुनोगे। तुम्हें क्या लगता है कि सामने वाला बंदे को तुम दस बातें सुनाते रहो, सुनाते रहो, सुनाते रहो, गंद बकते रहो, दूसरा सुनता रहेगा? शर्म कर लो, शर्म कर लो, अगर थोड़ी सी अभी भी शर्म हो ना तो शर्म कर लो तुम लोग। रुक जाओ, रुक जाओ, किसी को सॉरी वीडियो बनाओ, कम से कम इतना तो बोलो कि तुमने गलत मेरे को बदनाम किया। मे, मेरी भी कोई इज़्ज़त थी, मेरी भी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है। धक्के से बस अपनी एक वीडियो चलाने के लिए किसी का भी नाम गलत तरीके से यूज कर रहे हो। चलिए जी, एंड करती हूँ वीडियो का। Bye bye, take care.